दक्षिन अवरीक की तूफान नाली में छोड़े जाने के बाद लाल चीन्टियों को डिंपाने की कॉलोनी के बीच चमतकार नवजाच इशू मिला 63 वर्षिये चामाइन कीवी दक्षिन अवरेका के पोर्ट एलिजबेट में अपने सौसेज कुट्टि जॉर्जी के साथ सुबह की पैदल चलने के लिए बाहर निकल गए थे जब अचानक गटर में नाली की नली पर जोर से चकन शुरू कर दिया एक नए बच्चे को लाल चीन्टियों के डंठल की एक कॉलोनी के बीच ठंडे पानी के नाली में फेंक दिया जाने के बाद एक चमतकार का स्वागत किया गया है 63 वर्षिये चामा इनकेवी ने दक्षन अवरेका के पोर्ट इलिजबेट में अपने सौसेज कुट्टिल जॉर जी के साथ सुबह की पैदल चलने के लिए बाहर निकल लिया था जब गटर में नाली की नली पर अचानक जोर से भौँखने शुरू हो गया था खान पान कंपणी के मालिक ने कहा कि उसने एक शोर सुना और सोचा कि यह एक बिल्ली का मदेरा था लेकिन जब वह अपने हाथों और घुटनों पर आ गई तो उन्होंने महसूस किया कि वह एक बच्चे को नाली के गहरे अंदर से रोते हुए सुन सकती है उनमत शामेन मदद करने के लिए कारों गुजर नीचे शुरू किया जब तक मोटर यात्री कॉनियन विल्जोन साथ पर खिंच लिया और खुद के लिए सुनने के बाद सहमती व्यक्त की है कि वे वास्तव में दोनों एक बच्चे को रोना सुन सकते हैं उसने अपनी कार के बूट से स्टील बार पुकड़ा और चामेने की साहता के साथ उनको जोड़े इने भारी कंक्रीट स्लेब को लिव करने में काम यब किया ताकि तूफानी पानी को नी शुल्क कवर किया जा सके ताकि वे अंदर देख सके बहादुर कौनी को नाचने में छे फुट नीचे छोड़ना पड़ा था और उसके दोनों पैरों पर लगभग तुरंत मुकदमा शुरू करना पड़ा और एहसास हुआ कि वह लाल चीटियों की एक कॉलोनी में खड़ा था क्यूंकि उसने बच्चे को पकड़ने की कोशिश की थी उन्होंने कहा बच्चा भाग्य शाली था लाल चीटियों को नाले में उपर था और नीचे वह नहीं था जहां वह थी मुझे यह नहीं पता है कि किसी को एक नवजाच शुशु के लिए ऐसा क्यूं कर सकता है लेकिन मैं बहुत खुश था कि हम उसकी मदद करने और उसकी जान बचाने में सक्षम थे मैंने चामिन को तुरंट पातकालीन सेवाओं को कॉल करने के लिए कहा था पुलीस और परिचारक हाई पोतमिया के लिए द्रिशे पर बच्चे का इलाज किया था और उन्हें अपातकालीन उपचार के लिए डोडा एनिंजा अस्पिताल पहुँचाया गया था और गर्म करनी के लिए पुलीस प्रवक्ता करनल प्रुसिला नाइडू ने कहा यह संभावना है कि जिस व्यक्ती ने ऐसा किया हो वह इस क्षेत्र के बाहर से आया हो और वहां बच्चे को वहां रथा हो हम गवा हों और इस बच्चे की मां को आगे आने के लिए अपील कर रहे हैं चामिन ने अपने सुबह की पैदल चलने पर बच्चे को पाया उन्होंने कहा मैं इमानदारी से मानता हूं कि मैं भगवान से उस बच्चे को खोजना चाहता था क्यूंकि मैं आमतोर पर अपने कुट्टे की सहर पर एक अलग मार्ग लेता हूँ लेकिन किसी कारण से किसी अन्य तरीके से चला गया मैं मदग नहीं कर सकता लेकिन मुझे लगता है कि कुछ तरह की योजना और उस छोटी लड़कियों के जीवन के लिये एक उद्देश है यह एक शक नहीं है 3.09 की ग्रामे वजन और दक्षन अवरेकी पुलिस सेवा की पारेवारे खिंसा बाल संरक्षन और यौन प्राधिवनिट को मा की कोशिश और ट्रेस करने के लिए बुलाया गया है अस्पिताल के कर्मचारियों ने उसे अनुग्रह अप्रेल कहा है और वह बच्चे के वाड़ पर एक सेलिब्रिटी बन गई है सोशल वकर पामला रुबु से जो बच्चे की देख भाल कर रहे हैं और उसे सुरक्षा के एक स्थान का अनुमान लगाएगा कि वह कुछ घंटों के लिए छोड़ दिया गया था हाई पोतम हिया के नजदीक था और समय पर पाया गया था चामन ने कहा मुझे आशा है कि मां आगे नहीं आती है कि अनुपरा अप्रेल एक प्रेमपूर्ण परिवार पाता है और इस दुनिया पर अपना निशान बना देता है